So, let's start everyone and today will be our third class of fundamentals of partnership, right? So, students, इस session में हम लोग और भी बाकिच्छों को सीखेंगे, जैसे की हम लोग यहाँ पर सीखेंगे, क्या? हम यहाँ पर सीखेंगे, method of calculating interest on drawings, right? Interest on Capital निकालने हैं, मैं आपको सिखाऊंगा, interest on drawings निकालने हैं, मैं आपको किस इखाऊंगा, फिर यही बताऊंगा आप ये interest on drawing निकालने के तीन तरीके हैं, एक तरीका है आपका simple method, एक तरीका है आपका product method, और एक तरीका है आपका So, period method, right, so students, ये तीनों ही तरीकों को ध्यान सुनेगा, यहाँ पर, basically, simple method में क्यों होता है, interest on drawing आपको निकालना है, तो जो partner, just in drawing करेगा, से ले करके, year end तक आप क्या करेंगे? Interest on drawing निकालेंगे, let's say किसी partner ने करे drawing किया है, एक अगस्त को, कब drawing किया है, एक अगस्त 2022 को, दसे अरपर भी draw किया है, तो अब आप क्या करेंगे? First August से ले करके, 31st, कितना मेना हो गया? August, September, October, November, December, January, February, March, 8 मेना, कितने months? 8 मेन्स के लिए आप interest निकालेंगे, तो अगर 10,000 रुपे उसमें withdraw किया है, तो rate of interest मानते हैं, एक बार के लिए 10% है, तो फ़र 10, upon 100 into 8 by, आप ऐसे निकालेंगे, right? तो अगर मान लिए उसने साल भर में दो बार, तीन बार drawings किया है, एक बार और उसने drawing किया है, 1st November को 5,000 रुपे का, और एक बार उसने drawing किया है, 1st February को 2,000 रुपे का. तो जब उसने 1st November को जब drawings जब किया है, तो फिर 5,000 into 10% into 5 by 12, November, December, January, February, March. और अगर उसने 1st February को किया है, तो फिर 2 मैने का, February, March, तो फिर 2,000 into 10% into 2 by 12. I hope this is clear to everyone. So, यह आप जो है, इस तरिके से interest जो है, अपना compute करते हैं, यह आपका हुआ, simple math है, कभी-कभी क्या होता है, question में से पैसा लिखा रहता है, कि partner withdrew 10,000, क्या लिखा हुआ है, और date of drawing नहीं दिया हुआ है. Right, date of drawing आपकी missing रहता है. तो if date of drawing is missing, तो फिर आप interest on drawing compute करोगे, for 6 months. तो फिर आपका हो जाएगा 10,000, into 10 by 100, into 6, 5, 12. I hope so, यह clear है सभी लोगों को. Clear है तो फिर आगे देखें. देखें, जब multiple drawings होते हैं, ऐसे 1, 2, या 3 हो गया तो फिर हमने simple method यूज़ कर लिया. मगर हमें correct method तब यूज़ करना चाहिए, जब multiple drawings हो. लेट से 3 से ज़्यादा, 4, 5 है, ऐसे drawings हो. तो फिर आप हर बार ये simple method करोगे, तो फिर काम बड़ा लिंदी हो जाएगा. तो हम लोग कौन सा method यूज़ करते हैं, हम लोग फिर product method यूज़ करते हैं. आप product method तब भी यूज़ कर सकते हो, जब आपको question बोले. ये आप खुश से देख रहे हो कि अगर question में अगर 5-6 बार अगर आपका drawings है, तो फिर आप कौन सा method यूज़ कर रहे हो? product method यूज़ कर रहे हो, ये product method के अंदर में students आपका जो यहाँ पर formula होता है, इसके पहले आपको एक table बरना पड़ता है. product method के लिए आपको पहले एक table बरना पड़ता है, ये table में आप क्या-क्या रखते हो, ये भी समझ रहे हो, तो आपने जैसे एक table बना लिया, इस table के अंदर में आपका date of drawing, आपका amount, ये लिखा रहे हैगा, ये तो दोना आपको question में given रहेगा, फिर आप यहाँ से निकालोग जिस date पर drawing किया है, से ले करके year end, कैसे निकले का number of months, date of drawing से year end, जैसे 1st August, तो 1st August से 31st March, वैसे ही करके अगर 1st November, तो 1st November से 31st March, 1st February, तो 1st February से 31st March, 15 March, तो 15 March से 31st March, 15 days, आधा मैना, I hope so, ये clear है, amount और number of months, यहाँ पर आगे आपका, अब आप निकालोगे, यहाँ पर क्या? 15 March हो आपका days में आएगा, अब उसको 0.5 months ले लो, अगर आप 10 March देते तर अपर आपको number of days में, फिर यह आपका पूरा का पूरे number of days में आजाएगा, अगर आपको number of days में नहीं देता, 15 March मैंने एक बहुत ही odd case लिया, अगर 15th, 14th, 16th, 15th ऐसे cool date देता तर आप half of the month लेकर के अपना काम start कर देंगे, तो आप number of months आपका यहाँ पर हो जाएगा, अब आप क्या करोगे, product कैसे निकालोगे, amount into number of months, A into B, यह आपका क्या आजाएगा? product. अब आपका देखो, interest on drawing का जो formula हो जाएगा, वो हो जाएगा, total of product into rate upon 100 into 1 upon 12, क्या हो जाएगा आपका formula? total of product, आप total कर लोगे, आपर products का, into rate upon 100 into 1 by 12, clear है, यह हमारा formula हो जाएगा, तो यह करके आप क्या निकालोगे, interest on drawing, I hope so यह formula सबको clear हो जाएगा, एक और formula हम लोग use करते हैं, apply करते हैं, इसको हम लोग period method, मैंने इसको rename किया है, right, तो basically यह period method कब आप use करते हो, जब आप क्या करते है, normally, आम तोर पर, एक business owner जो है, उसको, जैसे, हमारा नहीं घर का खर्चा, हमारा एक fixed kind of होता है, जैसे किसी घर में 20, 30, 30 खर्चा एक लगता है, और बागी उसको, सब कुछ मिला कर, कि उसको 45,000 रुपीज मन्त ली चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, मैं अपने partner से, firm से कहूंगा, कि मुझे 40,000 रुपीज, आप हर मन्त के beginning में दे देना, या मैं ऐसा भी कह सकता हूँ कि मुझे 40,000 रुपीज, हर मन्त के end में दे देना, या मुझे 40,000 रुपीज के राओं, तुम हर इस particular date पर दे देना, middle में दे देना, किसी ऐसे date पर दे देना, तो यह आपका क्या हो जाता है, यह आपका एक fixed amount, यह print method का formula आपका अब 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 आओगे, जब आप एक fixed amount withdraw कर रहे हो, at fixed interval पे, मेरे साब सोई बत clear हो रही है, तो आप यह period method, यह वाला formula, जो भी मैं आपको बताने जा रहा हूँ, यह वाला formula हमारा कब apply होगा, तब apply होगा, जब आप क्या कर रहे हो, fixed amount, withdraw कर रहे हो, कब? fixed interval, ऐसा नहीं, किसी मैंने 10 निकाले, किसी मैंने 15 निकाले, किसी मैंने फिर कभी कुछ, कभी कुछ, तो फिर आपको फिर कौन से करना पड़ेगा, उपर वाला formula, नीचे वाला formula कब apply होगा? जब fixed amount, withdraw करो, fixed interval पर, तो आपका interest on drawing का formula, बड़ा ही simple सा होजाएगा, यह होजाएगा, आपका total drawing into rate upon 100 into number of months upon 12, right, total drawing से मतलब क्या हुआ, जैसे मैंने का मैं हर मैने की beginning में 10,000 पर पर draw करता हूँ, तो हमारा जो total drawings होगा, students वो कैसे निकलेगा? तस हजार into 12, बासमाज में रखने हैं, rate है आपका 10 by 100, number of months अब आपने को निकालना है, क्या निकालना है आपने को? यह number of months आप कैसा निकालोगे? तो यह आपका जो number of months आता है, यह आपका आता है, यह आता है, यह आता है, यह Նता है, आता है अपका में तो स्चेमा पर TIो, में बास्ता है बास्पू आपका आता है है, अगका टा fajता है क्येका बास्स, अब जैसे समझें कि आप ने अगर हर मैने के बिग्निंग में बिट्रॉ किया अगर आप हर मैने के बिग्निंग में अगर आप लोग बिट्रॉ कर रहे हैं तो फिर आप 1st April, 1st May, 1st June, 1st July, 1st August and so on करके आपने बिट्रॉ किया अब 1st April को आपने बिट्रॉ किया 1st April से 31st March 1st April से कितना दिन आ जाएगा 12 months 1st April 31st March कितना दिन आ जाएगा 12 months अच्छा लास्ट राइंग आपने कब किया 1st March 1st March से 31st March 1 month तो 1st April से 31st March is 12 months लास्ट राइंग आपकी 1st March से 31st March is 1 month तो 12 प्लस 1 अपन 2 6.5 कितना दो गया 6.5 अपन 12 तो आप यहां पर निकालते हो number of months आप ऐसे हर cases में निकालते जाओके जैसे end का आप निकालोगे beginning का आप निकालोगे ऐसे करके पर आप निकालते जाओके तो मैं आप लोगो कि लिए आप पर number of months लिग भी दे रहा हूं आप लोग इसको चहो तो फिर याद भी कर सकते हो या यह formula apply करके अगर आप को याद ना रहे तो आप लोग इसको देख भी सकते हो number of months beginning of each month कितना आजाएगा 6.5 end of each month 5.5 fair middle of each month right fair beginning of each quarter fair end of each quarter कितना middle of each quarter six right फिर अगर हम लोग बात करें और भी कैसे आते हैं आपर सर्फ इतनी नहीं है beginning of each month for six months 4.5 5, beginning of sorry end of each month for six months 2.5, फिर middle of each month for 6 months, कितना? 3, बैसे ही करके फिर 9 और अगर किसी को याद हो तो फिर, मगर यूटूब पर मेरा एक वीडियो भी पढ़ागा, उससे भी आफ लूप देख करके, वह सौटकट तरीका यह कुछ भी याद नहीं करना पड़ेगा, वह सौटकट तरीके यह सब कुछ जो है, अभी टाइम नहीं हम उसको भी यहां पर न मुले कौंश फूचता है यह पता पना असंभव है, तो अच्छा, स्टार्टिंग में आपको बता दिया था, दो काुन केमेरेट्राइंग्स होते हैं, एक होता है ड्राइंग Out of profit और एक होता है drawing Out of Capital, तो इंटरेस्ट हम लोग एक पर किस पर निकालते हैं понадवागा Leahov पर आ निकलते हैं, वो हमारी capital पर जो interest निकलता है, उसमें से कम हो जाता है, अच्छा एक और important funda मैंने आप लोग को बताया था, अगर आप लोग को याद हो तो फिर, कि अगर हमारा loss है, तो मैंने आप लोग को ये बताया था कि आप, आप जो है PL account बनाते हो, PL appropriation account नहीं बनाते हो, मगर अगर आपको interest on drawing अगर लेना है, अगर charge करना है, तो फिर आपको बनाना पलेगा, फिर अब आईए सीखते है interest on capital, interest on capital, यू तो आम तोर पर appropriation of profit होता है, क्या होता है, मतलब profit को हम लोग बाठते हैं, appropriation of profit, interest on capital is appropriation of profit, it is not charge against the profit, it is appropriation of profit, but, कभी कभी, sometimes, in the question, it is given that, interest on capital is to be allowed, even if there is loss, अगर loss है, तो भी आपको क्या करना पड़ेगा, देना पड़ेगा, तो अगर आपको interest on capital देना पड़ेगा, अगर ये आप loss है, तो भी देना पड़ेगा, इसका मतलब क्या हो क्या, in such a case, interest on capital is charge against the profit, it is not an appropriation of profit, it is what, charge against the profit. So, interest on capital, in such a case, is charge against the profit, in such a case, interest on capital is charge against the profit, right, I hope so, clear है, सभी लोगो, So, in such a case, interest on capital is a charge against the profit, and will be recorded in PL account, I hope so, ये clear है, सभी लोगों को, right, अच्छा, अब बात करते है, अप्रोप्रेशन और profit की, जब अप्रोप्रेशन और profit है, तब क्या, जैसे ये charge वालत पर अपने लोगों के समझ गए, अब यहाँ पर अगर मारा 20 रपे का loss है, और interest देने को बोल रहा है, तो भी देंगे क्या, देंगे, बले ही loss होता जाए, कोई मतलब नहीं, कहाँ पर उसको record करोगे, PL में, मगर चार जगे इस थी profit कब मानोगे, जब question specifically cheek करके बोले, चला करके बोले, क्या बोल रहा है, कि interest on capital तुमको देना ही देना है, हमसे मतलब नहीं कि तुमारा profit हुआ या, सहंज मैं रहा है कि नहीं, तो पर आप interest on capital दे देना, अब cheek रहा है, चला रहा ह करोगे, interest on capital फिर देदा होगे, I hope so ये clear है, clear से मुझ मैं रहा है, पर बोलो फिरागे के बात करें, अच्छा, अब अगर हम लोग आगे बड़े, तो अब देखे क्या होता है, यहां तक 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 हो गया, जब appropriation of profit होता है, तो इस case में क्या करते होगे, interest on capital देते हो, जितना profit रहागा दे दोगे, मतलब अगर profit अगर मालो, let's say मैंने कहा कि हमारा profit है देल लाग रोग है, ठीक है, और दो partner से, एक की capital है, पांच लाग, दूसरे capital है दो लाग, और interest देना है 10%, फिर से एक बार रेपीट करो, हमारा profit है कितना, डेल लाग, कहाँ, एक partner है A, इसकी capital है 5 लाग, दूसरा partner है B, और interest on capital है, तो अब A का interest निकाल हो गया, 5 लाग का 10%, B का interest निकाल हो गया, टोडल कितना हो गया, और profit कितना था आपका, तो बाकी 80,000 रुपया, बाट दो गया partners के बीच में जैसे बाटना हो गया, और मास समझ में आ रहा है कि नहीं, बट आगे सुनना धान से, suppose अगर हमारा profit केवल हो 42,000 रुपीज, कितना हमारा profit, बाकी ये case सेम है, ये यहाँ तक का सेम है, मांगर profit कितना है हमारा, 42,000 रुपीज, अब क्या करोगे, अब देखो अगर आप interest on capital देते हो, ए को, तो ए का तो फिर आता है कितना, 50,000, बी का कितना आता है, total कितना आता है, ठीक है, ठीक है, फिर अब आगे सुनेगा, अब यहाँ पर, हम क्योंकि पूरा, अगर interest बाटेंगे, तब तो फिर वो loss में चला जाएगा, और ऐसा allowed, नहीं है, तो फिर इस case में हम लोग क्या करेंगे, हम लोग सिर्फ 42,000 रुपीज तक का, सिर्फ कितना, 42,000 रुपीज तक का ही, प्रॉफिट जो है, वो बाट सकते हैं, as interest, और इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, स्वेंट्स, इसके लिए हम लोग यहाँ पर, इस interest on capital को, sorry, इस profit को, interest on capital जो आ रहा है, उसके रेसे में बाट देंगे, आप इसको यह भी कह सकते हैं, कि आप इसको capital के रेसे में बाट देंगे, किस रेसे में, 5 is to 2, तो आप 42,000 को 5 is to 2 में बाटेंगे, तो फिर इंटो 5 बटि 7, और इंटो, यहाँ पर 42,000, इंटो 2 बटि 7, तो A का कितना आ जाएगा, 30,000, B का कितना आ जाएगा, और total कितना अपने interest दिया, क्या यह सवंग में आ रहा है, तो A को कितना मिला, 30, B को कितना मिला, total कितना हुआ, ठीक है, loss तो फिर बात क्लियर है सभी लोगों को, इसमें कोई डाउट यहाँ तक तो फिर बताएगे, नहीं तो फिर आगे बढ़े, बात सवंग में आ रहा है, तो हम लोग क्या करते हैं, कि हम interest on capital बातने के बाद में कभी भी loss में नहीं आ सकते, या कुछ भी appropriation का item, जैसे interest on capital होके है, partner salary कुछ भी बातने के बाद में ऐसे चीज़ों को, हम लोग loss में नहीं आ सकते, तो फिर हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पर अगर हमारा profit insufficient है, तो फिर इन च attributable as profit या appropriation के receipt होगा, जैसे मैं यहाँ पर एक चीज़ को और add कर दूँ, इतना चीज़ है, profit है हमारा, A का, B का capital देवा, interest on capital देवा है, और let's say, ऐसा भी लिखा हुआ है कि, A को salary भी मिलेगी, या A के जगा पर B का कर देता है, B को बिचारे को कुछ नहीं मिल रहा, B को salary भी मिलेगी, let's say, आपने कहा, 2100 या let's make it 14,000 yearly, साल के कितने मिलेगी salary, 14,000 yearly, समझे रहे हैं आपको, कितने मिलेगी, 14 hundred yearly, B को जो है, क्या मिल रही है आपकी? salary भी मिल रही है, अब यहाँ पर देखे क्या हुआ, अब A को interest देना है, B को भी interest देना है, और A को salary भी तो देना है, 14,000, तो अब यहाँ पर क्या-क्या हो गया? A को जो आपको पैसा देना है, वो तो हो गया, 50,000, B को आपको जो पैसा देना है, 20,000, plus 14,000, 34,000, और टोटल कितना आ गया? 84,000, ठीक है? अब appropriation आप कैसे करोगे? अब appropriation आप इस ratio में करोगे, अब देखो अब यहाँ पर capital के रिसी में आपने appropriation नहीं करोगे, आप यहाँ पर appropriation आप किस ratio में करोगे? जो amount distributable है, जैसे एको कितना पैसा मिलना जाएता, 50,000, और B को कितना पैसा मिलना जाएता, 34,000, त आप इस ratio में करोगे, यह ratio कितना होगे? आपका 50 is to 34, और कटते जोगे, फिर कितना आजाएगा? 25 is to? दोनों कोई पर add करो तो, 42 आएगा ना? 42 आएगा ना? अब इस ratio में बाढ़ तो क्या? तो 42,000 into 25 by 42, into 17 by 42, कितना है? I hope so, यह clear है, clear है, तो पर बोलिए पर आजाएगा, तो यह आप लोग समझ रहे हैं, right? अच्छा, आज के लिए, अभी एक topic और अभी हम लोग take up करेंगे, फिर we are almost done with the topics, अच्छा, interest on capital के कुछ मेरी notes में, कुछ आपको कुछ और cases भी दिखाई देंगे, एक बर पहले वो cases पढ़े थे, interest on capital, when the partnership, no interest, अच्छा, when the partnership, no interest will be allowed in capital, agreement is silent about the, आच्छा, यहाँ पना थ्रॉआ सा, यह misprinting है, when the partnership date, agreement, यह line नहीं होगा, यह line नहीं दोबारा गई है, when the partnership agreement is silent about the interest on capital, partnership agreement क्या है, किसके regarding, तो फिर आप interest on capital, यही तो, okay, when the partnership agreement provides for interest on capital, but is silent for treating interest as charge or appropriation, तो फिर क्या माना उसको, charge यह, appropriation, appropriation, थिके, interest on capital will be allowed only when there is profit, in case of loss, no interest will be allowed, where the profit before interest is equal or more than the amount of interest, तो फिर full interest will be allowed, जो अपने पास है profit परियाप्त है, 70,000 यह उससे जादा है, तो पुरा 70,000 का दे देंगे, यह उससे जादा होगा, तो न उससे जादा देंगे, बट अगर कम होगा तो फिर, interest will be restricted to the amount of, hence profit will be distributed in the ratio of interest on capital of each, अच्छा, यहाँ पर वे देखो क्या लिखा हुआ है, capital ratio नहीं, normally अपने लोग capital ratio बोल देते हैं, वो फिर universal नहीं है, हर जगा पर apply नहीं करेगा, फिर के स्री, when partners have agreement provides for interest on capital ऐसा, तो फिर आप क्या करोगे, पुरा कपरात होगे, अच्छा, यहाँ पर, अब हमारा topic है, क्या, guarantee of profit to a partner, तो strengths, यह कुछ last topics हमारे चल रहे हैं, हम इस पूरे fundamentals को, अगली class थक में wind up कर देंगे, फिर एक class मैं लोगा, जिसमें आप लोगों साथ में practical questions discuss करूँगा, sample papers के, और फिर एक class में आप लोगों की mcq type इसी चीज़ों पर लोगा, clear बदे, ठीक है, तो guarantee of profit to a partner, अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, के बार जैसे, let's say, दो partner है, तीसरा partner है, तो जो तीसरा partner आ रहा है, उसको दो partner मिल करके guarantee दिए, उसको डर लग रहा है, हम business करेंगे, हम पता नहीं profit होगा है, तो अब क्या होगा, उस partner का, कभी भी profit का हिस्सा, उस guaranteed amounts से कम नहीं हो सकता, कभी भी, उससे ज़्यादा हो सकता है, उससे कम नहीं हो सकता, let's say, ABC तीन partner से तीनों एक बल रिश्मे में सेयर करते हैं, मगर C को guarantee मिला हुआ है, कि उसका profit एक लाग रुपे से कम नहीं होगा, right, और let's say firm का profit, अगर साड़े चार लाग रुपे, तो साड़े चार लाग into, into 1 by 3, कितना आएगा? एक लाग पचास है, अपने लोगों उसको minimum guarantee कितना किया हुआ है? तो कितना दे? एक लाग पचास है, पूरा दे तेंगे, मगर let's say, अगर पूरी firm का profit is only 1,50,000, not 4,000, it is only how much? तो सी का profit कितना आजाएगा? और आपने उसको guarantee कितना किया हुआ है? तो आप उसको कितना दोगे? तो guarantee अगर आपने किसी partner को किया है, तो आप क्या करोगे? सबसे पहले थान सुनेगा, सबसे पहले आप कुछ steps थान सुनेगा, steps to be followed for distribution of profits. in case of guarantee to a partner, right? सबसे पहले सबसे पहले सबसे बाराइबार, पार्टेनर, किसका share of profit निकलोगे? जिसको आपने guarantee दिया हुआ है, लेट से आपने अगर C को guarantee दिया हुआ है, तो अब ABC sequence में चलना, पहले किसका share of profit निकलोगे? पहले C को, जिसको भी guarantee दोगे, उसका पहले profit निकलोगे, ठीक है? उसका share of profit क्या होगा? actual जो आ रहा हिए, minimum guarantee, whichever is higher, दोनों में सो जो भी, जाता होगा. तो पहले स्टिफ अमारा क्या हुआ? पहले स्टिफ गोगा, compute the series of profit of guaranteed partner, series of profit, कैसे निकाल होगा, actually, minimum guaranteed, whichever is higher. तो अगर यहां पर, if minimum profit is given, if minimum guaranteed profit is given, अगर minimum guaranteed profit अगर given है, तो फिर ठीक है? आपको compute करना पड़ेगा क्या? compute deficit, और deficit क्या होगा? deficit होगा आपका minimum guarantee minus actual जो आ रहा था. मतलब इसको मिलना चाहिए था, इसको minimum guarantee था एक लाए, और let's say इसका actual आ रहा था, 75,000, let's say 75,000, तो deficit कितना होगा? 25,000, बासमें में आ रहा के नहीं, अब, यह step 2 होगा, अब, step 3, compute share of profit of remaining partners. compute share of profit of remaining partners. तो let's say कि हमारा total profit था 2,25,000, वही, थोड़ा सा इसको question को बतला हूँ, ता कि और ही, मतलब, calculation में, strong smudge map है, right? तो let's say 2,25,000 था, तो 2,25,000 में, C का share of profit आया, 25,000, मंगर उसको minimum guarantee कितना करके रहे थे? एक लाग, तो deficit कितना आया? 25,000, अब यह कौन bear करेगा? A और B, या वो partners bear करेंगे, जो guarantee किया था, agreed ratio में, ठीक है? यहाँ पर लिख भी जेता हूँ, deficit is to be born by, deficit is to be born by the remaining partners, in agreed ratio and if no such ratio is given, अगर कोई ratio नहीं गिवन है, if no such ratio is, अगर कोई ratio गिवन नहीं है, then it would be equally, नहीं, it would be in profit sharing ratio amongst, amongst them. मुझे ना थोड़ा सा question को और twist करना पड़ाएगा, students, मुझे थोड़ा सा और question को frame करना पड़ाएगा. लेट से मैंने कहा हूँ कि हमारे तीन पार्टनेर है, थोड़ा ट्वेस इसले करना जरूँ नहीं क्योंकि आप लोग को फिरा से समझ मैंने आएगा, तो मैंने कहा हमारे तीन पार्टनेर्स है, A, B और C, ratio at 2 is to 1 is to 1, C को guarantee किया हुआ एक लाग रुपे के profit का, पूरी firm का profit है, firm का profit है 3 लाग, तो 3 लाग का 1 बाइ 4 करो, C का पहले share of profit निकालो, C का share of profit कितना आ जाएगा, 3 लाग का 1 बाइ 4, 3 लाग का 1 बाइ 4 कितना आ जाएगा, 75,000, minimum guarantees को कितना कर करेके हम लोग, तो C will be given, कितना दो गया प्रोग C का, 1 लाग, यह step 1 हो गया, deficit, 1 लाग, minus 75,000, सम्झ में रहा है, अब देखो 30 लाग स्टाव समझे, बाकि remaining partners का profit निकालो, तो compute share of profit of remaining partners, वो देखो कैसे निकालोगे, अब धान समझना, आप यहाँ पर करोगे, जैसे एका share of profit निकालोगे, वो कैसे आएगा, 3 लाग, into 2 by 4, समझ में रहा है कि नहीं, तो आपने यहाँ पर क्या किया, profit into profit sharing ratio, जो आमतर पर आप कर रहे थे हैं, अब इस में से, क्योंकि जो deficit है 25,000 रुपे का, वो भी मानते हैं, कि partners ने कोई ratio आपस में discuss नहीं किया, तो यह 25,000 रुपे कौन देगा, कौन देगा, A और B, जो profit sharing ratio amongst them है, between them है, यहाँ पर आप मानस कर दोगे 25,000 into 2 by 3, और B का आप जब निकालोगे, तो फिर आएगा आपका, 3 lakh, into 1 by 4, minus 25,000 into 1 by 3, I hope यह clear है, clear है तो फ्रपुली, यह स्प्रागे की बात समझे है, नहीं, कुछ और नहीं कर सकते हैं, कोई और दिमागी मतलगा है, मैं आप लोगों के दम कंक्रीट चीज बता रहा हूँ, कभी-कभी ऐसा करता है कि आपको ना, जैसे question में कोई कहा कि नया partner आया, उसका share one-fourth हो गया, तो आप क्या करेंगे उस case में, आप जो है ना, पूरे, तो कि आप लोग तो देखिए, पूरा partner से पूरा प्रपल लेंगे, तो आप तीनो पार्टनर के बीच का profit sharing ratio पहले निकालेंगे, मैं अप लोगों को एक बार profit sharing ratio compute करना, फिर से recall करवाऊंगा, मगर कोई partner अगर आया, C, उसका share देते हैं, जैसे दिया बार पहले से A, B, partner थे twist to one के ratio में, C आया, one-fourth share पर, तो आप क्या करोगे याँ पर, E, B, C, तीनो का क्या करोगे, आप profit sharing ratio आपस की बीच का निकाले ना, फिर उसके बाद में उस question को फिर continue करना, solve करना, मेरी बास मुझे में इसी तरीके solve करना, कोई और तरीका नहीं लगा ना, आप believe करिए, आपका कम से कम गुद्धी में काम हो जाएगा, मेरे को पता आपकी डिकी गुल की कितब में कैसे किया हुए, वो तरीका हमेशा लेंदी पड़ेगा, आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, मैं हर question के साथ में, believe me, आप लोगों को एक process देता हूँ, और जो process देता हूँ न, मतलब हर question के साथ में हर एक चीजों का एक process देता हूँ, वो जो process मैंने आपको दिया, believe me, उस process आपका हर एक question हो जाएगा, every question, clear है, पंडा सौंज में आ रहा है, so, आईए, यहाँ पर आते हैं, तो step 3, compute share of profit of remaining partners, तो profit into profit sharing ratio, minus deficit, deficit को आप minus करोगे, into जो भी agreed ratio होगा, जैसे agreed ratio कर कुछ नहीं दिया होगा, तो फिर 2 is to 1 हो गया, मगर अगर let's say लोगोने काम लोगो, equally देंगे, तो 1 is to 1 हो जाता, अगर let's say कहते की, 3 is to 2 की ratio में देंगे, तो 25,000 into 3 by 5 हो जाता, I hope so, यह clear है, आप ऐसे करके बागी पार्नस का नहीं देंगे, So, with this, we will end our today's session, very few topics are left for this, we will be wrapping up this whole topic in next class. Thank you.